बॉलिवुट के दबंग सल्मान खान और उनकी गल्फ्रेंड यूलिया वंतूर के अफियर को लेकर तो अक्सर खबने चाई ही रहती हैं सल्मान ने कभी अपने रिष्टे पर खुल कर बात नहीं की लेकिन अब एक ऐसी खबर आई है जिससे कई बातें साफ हो जाती है हाल ही में महा शिवरात्री के मौके पर सल्मान खान के फार्म हाउस के पास एक मंदिर में पूजा रखी गई सल्मान तो इस पूजा में मौजूद नहीं थे लेकिन उनकी मां सल्मा खान और यूलिया वंतूर मंदिर में जाते दिखे इतना ही नहीं सल्मान खान ने यूलिया से आर्टी भी करवाई सल्मान के ना होते हुए भी यूलिया ने खान फैमली के साथ शिवरात्री का त्योहार मनाया साथ ही गाउं में जाकर गरीब परिवारों को खाना और कपड़े भी बाटे इससे पता चलता है कि सल्मान की माने भी यूलिया को अपने घर का सदस्य मान लिया है आपको बता दें कि हाल ही में एक इंटर्व्यू में यूलिया ने कहा था ऐसा जरूरी नहीं कि आप जो सोचो वो ही हो जाए मैं सल्मान की बहुत इज़द करती हूँ मुझे नहीं पता कि जिन्दगी हमें किस ओर ले जाएगी वहीं दूसरी तरफ सल्मान भी बॉलिया का करियर बनाने की कोशिश में लगे है यूलिया सल्मान के परिवार का हिस्सा बन गई है वो सल्मान के परिवार के साथ ही रहती है और घर में होने वाले सभी त्योहारों को सेलिब्रेट करती है इन सभी बातों से साब जाहिर होता है कि भले ही अभी एबात खुल कर सामने नहीं आई है लेकिन यूलिया सल्मान की लाइफ का एक खास हिस्सा बन चुकी है बॉलिवूड अपडेट्स और गॉसिप न्यूज के लिए माया पूरी कट सब्सक्राइब करना ना भूब